लोग सबाद चुनाओं की सरगर्मिया अब हर्याना में भी घर्मानी लगी है सियम मनुहलाल आज रिवारी जिले के कोसली विधान सबा में आयो चुद पन्ना प्रमुक समेलन में पहुँची इस मौके पर सियम ने पन्ना प्रमुकों का बूत मजबूत करने की शपत दिलाई अब है चोटाला और अशोक अरोणा से मुलाकात पर सियम ने साफ किया है कि वो एक आपचारिक बैठक थी जिसमें गडवंधन को लेकर कोई बात चीत नहीं हुई है और पार्टी सभी सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ेगी सियम ने इस बात के जानकारी दी ये उपचारे बैठती इन एलों से किसे भी तरह का गडवंधन नहीं होगा इस बात से इंकार करते हुए नजर आए सियम साथी उनने कहा कि पार्टी अकेले ही अपने दम पर चुनाव लड़ेगी प्रन्ना प्रभुक समिलन का आयोचन क्या गया था इस मौके पर हर्याना के मुख्यमंत्री मनुहलाल खटर मौचोद रहे आपको बता दें इस मुलाकात को उन्होंने सर्फ आपचारिक मुलाकात ही बताया तो आई इनैलों से गड़वंधन के सवाल पर बोला के इनैलों से किसी भी तरह का गड़वंधन नहीं होगा बलके पार्टी अकेले की दन्म पर चुनाव लड़ेगी विचार धरा के नाते से हमारी आस्ता के विशह हैं विचार धरा के विशह हैं यह विकास के सबाते हैं सब उसमें ले गई है और यह दो स्मस्ति है कि 377 अगर बनी रहेगी तो कश्मीर को अपने बहरत आंगा नहीं बना से झाल झाल